अखाडा परिशत के अध्यक्स ताइस प्रतिष्ठित बागंबरी पीट के श्री महंत नरेंदर गिरी जी महाराज के दुखत घटना से हम सब गतीफ हैं एक दुखत घटना है और इसलिए अपने संत समाज की ओर से और प्रदेश सरकार की ओर से उनके प्रते बिनम्र सरधान जली ब्यक्त करने के लिए मैं स्वय में हपर उपस्तित हुआ हूँ यहारे आध्यात्मिक और धार्मिक समाज के एक अपनूनिय च्छती है अखाड़ा परिसाद और संत समाज की जो सेवावनोने की है मुझे याद है प्रियाग राज कुम्ब दोहजार उन्नीस में जिसे बैस्विक मंच पर माननेता मिली इस कुम्ब से चुड़ी भी एक एक घटना को आम जन्मानस और सरधालों की भावनों के उन्रूप कैसे हम बैस्विक अस्तर पर पहुंचाने का प्रियाज करें इसके लिए उनका हर प्रकार का सयोग हमें प्रियाग राज कुम्ब को सकुसल सुरक्षित और सुब्युवस्थित करने के लिए हमें प्राप्त हुआ था मैं उस समय देखता था कि अख़ड़ा परिशत के अध्यक्स होने के पापजोद क्योंकि सादु समाज के बीच मैं कारे करने का एक लंबा हम लोगों का सहयोग था तो मैं इस चीज़ को देखता था कि मान अप्पान की चिंता के वेगर प्रियाग राज कुम्व को पुरी भव्वेता के साथ आयुजित करने के लिए उन्होंने अपना पूरा योगदान दिया था प्रियाग राज कुम्व के पूर्व संगम पूजन और मागंगा की पूजा के कारिकरम को यहां पर आयुजित हो उनके इच्छा थी कि आधने प्रधान मंत्री जी अगर इस कारिकरम को लेकर के प्रियाग राज बधारें तो इससे काभी चीजें हमारे ले और भी अच्छे ढंक से से प्रस्तुत करने का एक उसर प्राप्त होगा और प्रियाग राज कुम्ब के पूर्व जब प्रियाग राज से जुड़ेवे विभिन प्रकार के यहां के भौतिक विकास से जुड़ेवे कारिकरमों का लोकारपन और सुभारम के लिया दने प्रधान मंत्री जी का प्रियाग राज आगमन हुआ था तो उन्होंने उस मोहर्त को उसी के साथ जोड़ा था पुरा उनुसासन, पूरी मर्यादा, पूरी पवित्रता को बनाए रखते वे उन्होंने हर एक उस आयोजन में कैसे बहतर समन्वे और संबाद के माध्यम से जैसे अपने घर का कोई कारे होता है, उसी तर्ज पर प्रियागराच कुम्ब की भप्यता, उसकी सुरक्षा, हर एक सरधालों की विवस्था, तेरा खाड़ों के बीच में परस्पर संबाद और समन्वे, हर एक पंत संपरदाय से चुड़े वे, आचारे धर्माचारें के बीच में बहतर संबाद और सम्मान, इन सब को लेकर के उन्होंने बहुत जो सुन्दर प्रियाश किया था, उसका पेड़ाम था, कि प्रियागराच कुम्ब, पहली बार बैस्विक मन्च पर एक अद्वुद घटना की रूप में जाना जाता है, जो अपनी सुव्यास्ता, सुरक्सार यहां पर स्वच्चता की नए मानक प्रतिस्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टि किसी मठ मंदिर का हो या फिर अखिल भारतिय स्तर पर समाज और तेश के हित्मे किये जाने वाले हरे एक निर्ड़े में उनका सानित्य और स्योग प्राप्त होता था आज यो हमारे पीच में नहीं है उनका दुखद आउसान हम सब के लिए खास तोर पर धार्मिक जगत के लिए आध्यात्मिक जगत के लिए कपूनी अच्छती है मैं दिवंगत आत्मा के सांती के लिए प्रोशीर राम से प्रियागराज से और यहाँ पर सादू समाज की जो उनका ने सेवा की है उन सभी पित्रों से भी प्रार्तना करूंगा यह ने उत्तम लोकों की प्राप्ति हो और वहाँ जिन कारिक्रमों को ले करके चले थे अखाड़ा परिसाश से जुड़े वे सादू समाज से जुड़े वे बागंबरी पीड़ से जुड़े वे इन सब की पूर्ति और इने सकुसल आगे बढ़ाने के लिए इतनी ताकत उनके सभी सयोग्यों, अन्युआईयों और उनके सिस्यों को प्राप्त हो यहां की कल की घंटना को ले करके बहुत सारे साक्स से कलेक्ट के गये है चुकि एक बरिष्ट धर्माचारे और अखड़ा परिशत के अध्यक्स से जुड़ावा मामला है उन्हें इस पूरे केस की प्रोपर्टी का हिस्सा मानते वे पुलिस के एक टीम जो है के एडी जी जॉन आई जी रेंज और डी आई जी प्रियागराज एक तीनों और मंडला युक्त प्रियागराज इस सभी अधिकारी एक साथ मिलकर के टीम वर के साथ इस कारिक्तरम को आगे बढ़ा रहे हैं एक एक घटना का प्रताबासों का और जो भी धार्मिक रीती है सास्त्रोक्त पद्दती से उनकी भावनाओं के नुरूप समाधी का कारिक्रम यहां पर संपन्व होगा सभी अजिंसिया अलर्ट है और इस पूरी मामले में हर विक्ति आहत है बिथित है मैं एक बार फिर से दिवंगात आत्मा की सांती की कामना करता हूँ प्रदेश सरकार की ओर से अपने धार्मिक समाज की ओर से उन्हें बिनम्र सर्धान जले अर्पित करता हूँ प्रवसिर राम से ही प्रार्थना करता हूँ कि वहाँ ब्रमलीन महांत नरेंद्र गरीजी महाज को अपने सी चणों में स्थान दे